हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो आज हम बात करने वाले हैं BSc agriculture first year second semester के क्रॉप फिजियोलॉजी के लेक्चर थर्ड की, जो डिफ्यूज़न, ऑस्मोसिस और एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर होने वाला है। ठीक है, हमने इससे पहले लेक्चर टू लेक्चर्स कवर कर लिए हैं, लेक्चर वन, लेक्चर टू, जिसमें जो लेक्चर वन है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। और एग्जाम्पल जो लेक्चर हमारा वन था, जो सॉरी एक लेक्चर वन वो इम्पोर्टेंट है, और जो उससे पहले हमने syllabus का एनालिसिस कराया था कि क्रॉप फिजियोलॉजी में हमें क्या पढ़ना है, वो भी इम्पोर्टेंट हो जाता है। अब हमारा लेक्चर सेकंड था, अब ये आज हमारा लेक्चर थर्ड होने वाला है। सेकंड हमारा प्लांट सेल के बारे में थोड़ा ओवरव्यू था, सेल था, टिश्यू था और प्लांट सेल के बारे में था, सिर्फ यही था। इसके बाद अब बात कर लेते हैं कि वाटर का एब्जॉर्प्शन और डिफ्यूज़न और ऑस्मोसिस, ये थ्री टॉपिक्स पर आज थर्ड लेक्चर को कवर करने वाले हैं। मैं साथ के साथ आपको सभी जो हमारे लेक्चर्स हैं उनके नोट्स प्रोवाइड करा रही हूँ, साथ के साथ हमारी क्लासेस भी चल रही हैं, ठीक है। और टेलीग्राम चैनल है इसी ग्रुप के नेम से हमारा, आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो देखिए हमारा टॉपिक है ऑस्मोसिस, जो हमारा फर्स्ट टॉपिक है वो क्या रहने वाला है हमारा ऑस्मोसिस। ऑस्मोसिस क्या होता है? The gradual passing of a liquid through a thin layer of material, a membrane is called osmosis. किसी एक लिक्विड का एक थिन मेम्ब्रेन, थिन लेयर में, यानी कि जो एक थिन लेयर के थ्रू किसी भी एक मेम्ब्रेन में पास हो जाना। The gradual passing of a liquid through a thin layer of material, a membrane, एक मटेरियल है thin layer of membrane, semi permeable membrane से, उसको हम ऑस्मोसिस कहते हैं। क्या था? एक लिक्विड का पास होना। एग्जाम्पल है water passes into the root of a plant by osmosis. जो प्लांट वाटर है वो प्लांट की रूट से जो पास हो जाता है वही कहलाता है हमारा ऑस्मोसिस। ऑस्मोसिस का एग्जाम में सिर्फ और सिर्फ डेफिनेशन पूछी जाती है, ऑस्मोसिस के बारे में कुछ भी नहीं आता, सिर्फ और सिर्फ डेफिनेशन पूछी जाती है एग्जाम में कि अगर हम पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो ऑस्मोसिस की डेफिनेशन आती है। इंपॉर्टेंट है ये, लिख सकते हैं आप कि ये इम्पोर्टेंट है कि किसी भी लिक्विड का एक मेम्ब्रेन, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन से एक थिन लेयर में किसी भी लिक्विड का क्या हो जाना, पास हो जाना। जैसे कि वाटर का पास होना रूट के प्लांट की रूट से। सेमी परमेबल, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन क्या होती है? Semi permeable membrane is a type of biological और synthetic polymeric membrane that will allow certain molecules और ions to pass through it by osmosis. जो अलो करती है कि बहुत सारे आयंस और मॉलिक्यूल उसके से पास हो सकते हैं और ऑस्मोसिस के थ्रू। जैसे कि हमने कहा कि एक लिक्विड पास हो रहा है किसी भी थिन लेयर से, इसी तरह से कि सेमी परमेबल मेम्ब्रेन जो है वो एक बायोलॉजिकल का एक इस तरह का टाइप है जो सिंथेटिक पॉलीमरिक है मेम्ब्रेन है, और उसमें सर्टेन मॉलिक्यूल्स और आयंस को वो अलो कर देती है कि वो ऑस्मोसिस की प्रक्रिया से उससे क्या हो सकते हैं, पास हो सकते हैं। सिंपल सा टॉपिक है ऑस्मोसिस, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट में हमारा जो किसी भी क्वेश्चन में पूछा जाता है। एक बार दोबारा से पढ़ लीजिए तो gradual passing of a liquid through a thin layer of material और membrane is called osmosis. Example है water passes, passes into the root of a plant by osmosis. अब बात कर लेते हैं सेमी परमेबल मेम्ब्रेन क्या होती है, जो हमारी जिसके थ्रू हमारी ऑस्मोसिस प्रक्रिया होती है, अब्सॉर्प्शन ऑफ वाटर भी होता है। सभी सेमी परमेबल मेम्ब्रेन हमारी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है इस लेक्चर में। तो semi permeable membrane is a type of biological और synthetic polymeric membrane that will allow certain molecules और ions to pass through it by osmosis. ठीक है, क्लियर है ऑस्मोसिस जो लेक्चर है वो हमारा क्लियर है। ठीक है, अब हम नेक्स्ट टॉपिक की बात, एक और चीज़ देखो ऑस्मोसिस में, वैसे तो इसकी जो डेफिनेशन ही हमारी आई जाती है, आती है, सिर्फ डेफिनेशन आती है, लेकिन अगर हमारा ये बाई चांस जो क्वेश्चन है वो शॉर्ट में पूछ लिया जाता है, लॉन्ग में कभी नहीं आता ऑस्मोसिस के ऊपर, हमेशा शॉर्ट में आएगा या तो या फिर डेफिनेशन आएगी। अब देखो इसको शॉर्ट में हम कैसे राइट करेंगे कि शॉर्ट में हम ऑस्मोसिस को कैसे लिख सकते हैं। तो ये हमने कि, कि एक चीज़ को हमने ऑब्जर्व किया कि जब दो सॉल्यूशंस अलग-अलग कंसंट्रेशंस के एक सेपरेट हो जाते हैं एक मेम्ब्रेन के द्वारा, ठीक है, एक मेम्ब्रेन में दो अलग-अलग तरह के सॉल्यूशंस हैं और वो दोनों ही एक मेम्ब्रेन में जाने के बाद क्या हो रहे हैं, सेपरेट हो रहे हैं। ये जो मेम्ब्रेन है ये किसी, ये अलो कर देती है कि कोई भी एक, अ, जो हायर कंसंट्रेशन है, ठीक है, हायर कंसंट्रेशन है उसकी तरफ को फ्लो होगा, यानी कि लो कंसंट्रेशन किसकी तरफ को फ्लो होगी, जो लो कंसंट्रेशन वाली चीज़ है वो किसकी तरफ को फ्लो होगी, हाई कंसंट्रेशन की तरफ फ्लो होगी। ठीक है, तो इस चीज़ को ये मेम्ब्रेन, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन क्या कर देती है, एलो कर देती है। ठीक है, और क्या होता है इसमें कि दो अलग-अलग कंसंट्रेशंस क्या होती हैं, अलग हो जाती हैं, सेपरेट हो जाती हैं इसमें जाने के बाद। इस तरह की सेपरेटिंग, अ, जो मेम्ब्रेन होती है इसको ही हम सेमी परमेबल मेम्ब्रेन बोलते हैं। अभी हमने पढ़ा कि एक बायोलॉजिकल और सिंथेटिक पॉलीमर मेम्ब्रेन है जो अलग-अलग मॉलिक्यूल्स को और आयंस को अपने अंदर से पास करती है, जो अपने अंदर जाने के बाद क्या कर देती है, उनको सेपरेट कर देती है, अलग-अलग कर देती है और सेपरेट कर देती है, अलग-अलग कर देती है, और क्या कर देती है कि लोअर कंसंट्रेशन की तरफ से हाई कंसंट्रेशन की तरफ को फ्लो कर देने के लिए अलो कर देती है किसी भी चीज़ को। ठीक है, अब देखो एक एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि एक पार्चमेंट पेपर, एक क्या होता है पार्चमेंट पेपर, पार्चमेंट, ठीक है, पार्चमेंट पेपर, एग की मेम्ब्रेन, गोट के ब्लेडर, ये सेमी परमेबल मेम्ब्रेन के गुड एग्जांपल्स हैं। एक तो पार्चमेंट हो गया, एक गोट ब्लेडर हो गए, ठीक है, याद रखना। और एक क्या था, एक और एग्जांपल आ जाता है एग मेम्ब्रेन, पेपर है ये, ठीक है। ये तीन इसके एग्जाम्पल हो जाते हैं सेमी परमेबल मेम्ब्रेन। तो जब हमारा ऑस्मोसिस आता है तो ऑस्मोसिस भी लिखते हैं हम, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन भी लिखते हैं, उसका एग्जाम्पल्स भी लिखते हैं। अब ऑस्मोसिस हमने पढ़ तो लिया, लेकिन हम किस इसको एक बार डिस्कस कर रहे हैं थोड़ा सा बड़े बड़ी चीज़ में, ठीक है। जैसे प्लांट्स में हमें पता है कि सेल वॉल जो है वो क्या है, परमेबल है, जहाँ पर प्रोटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन सेमी परमेबल होती है, ठीक है। प्लांट में सेल वॉल जो है वो परमेबल है और प्रोटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन क्या होती है, सेमी परमेबल होती है। जब एक सॉल्यूशन या फिर वाटर एक दूसरे से सेपरेट हो जाते हैं सेमी परमेबल मेम्ब्रेन में, तो जो वाटर मॉलिक्यूल्स हैं वो फ्लो करना स्टार्ट कर देते हैं हायर कंसंट्रेशन रीजन से लोअर कंसंट्रेशन रीजन की तरफ को, ठीक है। इस प्रोसेस को हम ऑस्मोसिस कहते हैं, ठीक है। ऑस्मोसिस की प्रोसेस के थ्रू जो लिक्विड लोअर कंसंट्रेशन है वो हायर कंसंट्रेशन लिक्विड की तरफ को मूव करेगा, ठीक है। किसकी वजह से करेगा वो, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन की वजह से, और इन सभी का क्या हो जाएगा, यहाँ पर एक्यूमुलेशन हो जाएगा। ये जब प्रोसेस हमारी हाइड्रो हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर की वजह से होती रहेगी, हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर की वजह से होती रहेगी, जिसकी वजह से फ्लो हो रहा है किसी लिक्विड चीज का जो सुफिशिएंट वैल्यू में हमारी प्रेजेंट है, ठीक है, और उसका स्टॉप नहीं हो पा रहा है, ठीक है, मतलब स्टॉप सुफिशिएंट मात्रा में होगा, जब उसका स्टॉप होगा उसके फ्लो का तो सुफिशिएंट मात्रा में होगा। ये सब किसकी वजह से, हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर, हाइड्रोस्टेटिक वाटर का प्रेशर लग रहा है, सेमी परमेबल मेम्ब्रेन के थ्रू हो रहा है, ठीक है। तो क्या है कि सेमी परमेबल मेम्ब्रेन क्या करती है कि बहुत अच्छा रोल प्ले करती है हमारा ऑस्मोसिस में। इस एक्सेस प्रेशर को, ये जो एक्सेस प्रेशर है ये सुफिशिएंट है किसी के भी फ्लो को रोकने के लिए, है सुफिशिएंट नहीं है। इसी को हम ऑस्मोटिक प्रेशर बोलते हैं। ऑस्मोटिक प्रेशर किसे बोलते हैं, जब किसी फ्लो को, किसी भी चीज़ के फ्लो को रोक दे उसको हम बोलते हैं ऑस्मोटिक प्रेशर। ये लिक्विड हायर कंसंट्रेशन का, ठीक है, और जो ग्रेटर कंसंट्रेशन होती है सॉल्यूशन की उसका ऑस्मोटिक प्रेशर होता है, ठीक है। अगर ऑस्मोसिस का एग्जाम्पल हम देखें तो हमने एग्जाम्पल इसका देख ही लिया था, ये था कि वाटर जब पास होता है into roots of a plant by osmosis, ठीक है। ऑस्मोसिस क्लियर हो गया अगर हमारा लॉन्ग में आ जाता है तो, ठीक है। अब इससे नेक्स्ट हम देख लेते हैं डिफ्यूजन। देखो डिफ्यूजन, डिफ्यूजन क्या होता है, अब हम देख लेते हैं डिफ्यूजन भाई डिफ्यूज हो रही है कुछ चीज़, हमें डिफ्यूजन से ही पता लग रहा है कि डिफ्यूज हो रही है कुछ चीज़। तो पहले हम इसकी डेफिनेशन को पढ़ लेते हैं। The, the process resulting from random motion of molecules by which there is a net flow of matter from one region of higher concentration to a low region of con-, low concentration.
वो प्रोसेस जिसमें मॉलिक्यूल्स का रैंडम मोशन हो रहा है, ठीक है, जहाँ पर जो नेट फ्लो हो रहा है ना मैटर्स का, वो हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन की तरफ को हो रहा है, उसको डिफ्यूजन बोलते हैं। अगर हम सिंपल बात में, भाषा में बात करें कि डिफ्यूजन क्या होता है, तो बहुत सिंपल चीज़ होती है। देखो हम आगे पढ़ने वाले हैं, पहले हम पढ़ लेते हैं। Perfume of flower that quickly permits the still air of a room. किसी भी फ्लावर की महक अगर हमारे रूम में आ जाती है तो वो किसकी वजह से? एयर की वजह से। वहां पर क्या होता है? डिफ्यूजन होता है, ठीक है, डिफ्यूजन हो रहा होता है वहां पर, एक्सचेंज होता है गैसेस का। तो अगर हमारी किसी भी रूम में अगर हमारी फ्लावर की स्मेल हम सुनाई, सुंघाई, सूंघ पाते हैं, उसको हम स्मेल को हम महसूस कर पाते हैं, फील कर पाते हैं, तो वो किसकी वजह से होता है? डिफ्यूजन की वजह से। ऑस्मोसिस समझ में आए? ऑस्मोसिस प्रोसेस समझ में आया क्या होता है कि किसी भी लिक्विड चीज़ का, किसी भी लिक्विड चीज़ का, ठीक है, ट्रांसफ़र हो जाना, लिक्विड चीज़ हमारी ट्रांसफ़र होती है एक जगह से दूसरी जगह, जैसे कि रूट्स, प्लांट्स की रूट्स से वाटर का ट्रांसफ़र होना। Iron diffusion across semi permeable membrane, iron sorry ion है यहाँ पर, आयन का डिफ्यूजन हो जाता है वहां पर। आयन्स और मॉलिक्यूल्स क्या थे, एलो कर दिया जाता है उन्हें टू मूव करने के लिए हायर कंसंट्रेशन टू लो। यहाँ पर आयन का डिफ्यूजन हो जाता है सेमी परमेबल मेम्ब्रेन में, ठीक है। देखो सेमी परमेबल मेम्ब्रेन समझ में आ गई थी क्या होता है। अब देखो कि डिफ्यूजन में क्या होने वाला है, exchange of gases like CO two and O two. क्या होगा कि एक्सचेंज होगा जो सी ओ टू और ओ टू जो गैसेस हैं, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, इनके बीच में क्या होगा, एक्सचेंज होगा। हमारे जो एरियल ऑर्गन्स हैं या फिर जो कहें कि प्लांट्स के जो एरियल ऑर्गन्स हैं उनके बीच में जो एटमॉस्फेयर, आउटर एटमॉस्फेयर है, जिसमें जो मूवमेंट हो रहा है गैसेस का, लिक्विड्स का, सॉल्यूट्स का, जो प्लांट बॉडी के इनसाइड है, अंदर भी है, कुछ कुछ बाहर है, ठीक है, किसकी प्रोसेस से हो रहा है वो? डिफ्यूजन की प्रोसेस से कि हमारे गैसेस का एक्सचेंज हो रहा है, लिक्विड्स का, सोल्यूट का, किस चीज़ का एक्सचेंज हो रहा है, बाहर से अंदर से कुछ भी हो रहा है, वो डिफ्यूजन हो रहा है, ठीक है। डिफ्यूजन होता है हमारा जब कंसंट्रेशन जो होती है ना डिफ्यूजिंग सब्सटेंस की, वो यूनिफॉर्म नहीं होती किसी भी एक सिस्टम के थ्रू आउट, ठीक है। और ये प्रोसेस हमारी लगातार रहती है जहाँ बहुत ही लंबे समय तक, जैसे कि डिफरेंस जो होता है ना, कंसंट्रेशन जो मेंटेन होती है उनके बीच तक, ठीक है। जो रेट है डिफ्यूजन ऑफ गैसेस का वो ज़्यादातर हमारा लिक्विड और सॉल्यूट्स में ज़्यादा पाया जाता है और स्लो रेट होता है डिफ्यूजन का। लिक्विड्स में फास्ट रेट होता है और सॉल्यूट्स में क्या होता है, स्लो रेट होता है डिफ्यूजन का, याद रखना।
यदि दो सॉल्यूशंस अलग अलग कंसंट्रेशंस के हमने एक जगह रखे हुए हैं और उनमें डिफ्यूज़न करा रहे हैं कि उनके सॉल्यूट के पार्टिकल्स जो हैं और सोलवेंट के जो पार्टिकल्स हैं उनको ले रहे हैं अलग अलग कर रहे हैं तो क्या होगा कि इस ऑस्मोसिस में जब जब दो सॉल्यूशंस हमारे सेपरेट होंगे, इसका मतलब क्या होगा कि सेमी परमेबल मेम्ब्रेन, ठीक है, और जो मॉलिक्यूल्स हैं सॉल्वेंट के वो डिफ्यूज हो जाएंगे एक साइड से दूसरी साइड में, यानी कि लिक्विड और सॉल्यूट, सॉल्यूट और सॉल्वेंट दोनों के जो पार्टिकल्स होंगे वो क्या हो जाएंगे, डिफ्यूज हो जाएंगे, उसे हम डिफ्यूजन बोलते हैं, ठीक है। यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है डिफ्यूजन और ऑस्मोसिस से, यहाँ पर डेफिनेशन आती है सिर्फ, और कुछ नहीं आता, ठीक है। अब हमने डिफ्यूजन भी पढ़ लिया, अब हमने ऑस्मोसिस भी पढ़ लिया, अब हम बात कर लेते हैं एब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर। वाटर का एब्जॉर्प्शन।